Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि SSC CGL 2018 में जो प्री का जो एग्ज़ाम हुआ था और उस एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन का लेवल था और क्वेश्चन जो आए थे और वो कहाँ से आए थे, किस किस टाइप के क्वेश्चंस थे, उसी को देखते हुए जो 2019 का जो एग्ज़ाम होगा टीयर वन का, वो किस टाइप का क्वेश्चन होगा। क्योंकि इस समय जो एसएससी का एग्जाम हुआ था वो पहली बार टीसीएस जो है जो है एसएससी का जो न्यू वेंडर है उसने एग्जाम को कंडक्ट करवाया था। ठीक है, तो लोगों के मन में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन था कि 2018 में किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, किस लेवल के क्वेश्चन आएंगे, क्या पैटर्न चेंज हो जाएगा। अब क्या है कि 2019 का जो एग्जाम है तो लोग ये सोच रहे हैं कि क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा र्यूमर था कि जो क्वेश्चन का लेवल था वो बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन था, एडवांस लेवल के क्वेश्चंस थे, तो 2019 में किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो मैं आपको एक डिफरेंस करके और आपको समझाता हूं कि किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ आए थे और किस तरीके के क्वेश्चंस यहाँ आएंगे और आपको किस तरीके से उसको सॉल्व करना है। ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करें अगर टीयर वन के बारे में, तो आप जानते हैं कि यहाँ पर रीजनिंग थे, मैथ्स थे, इंग्लिश था और उसके बाद जीके। ठीक है, तो देखिए रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग में क्वेश्चंस किस लेवल के थे और किस टाइप के थे। टोटल 25 क्वेश्चंस में से जो 20 क्वेश्चंस थे ये आपको एकदम इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस थे। इजी टू मॉडरेट जिसको बनाने में मुश्किल से आपको 15 से 30 सेकंड के बीच में आप इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद जो रिमेनिंग के 5 क्वेश्चंस थे इस क्वेश्चंस में, यानी कि किसी शिफ्ट में 5 क्वेश्चन, किसी शिफ्ट में 7 क्वेश्चन, बस इतना ही, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये जो 5 से 7 क्वेश्चन थे इसको बनाने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, जो कि आप कह सकते हैं कि 2 से 3 मिनट के आसपास भी लग जा रहा था। 3 मिनट तो नहीं, लेकिन 2 मिनट। अब 3 मिनट में कोई क्वेश्चन, एक क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा है एग्जाम में, तो ये तो ब्लंडर ही है। तो मान के चलिए कि 2 मिनट लग रहे थे, तो यही मोटा मोटी ये क्वेश्चंस पर टाइम लग रहे थे। 20 क्वेश्चंस में जहां आपको बनाने में टाइम लग रहा था 10 मिनट और 5 क्वेश्चंस को बनाने में आपको लग जा रहे थे 7 से 8 मिनट। अब आप सोचिए कि यहाँ पर 18 मिनट में अगर कोई पेपर, रीजनिंग का पेपर को कोई सॉल्व कर रहा है तो मैथ्स के लिए कितना कम टाइम बच जाएगा। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि रीजनिंग को आप जितना जल्दी सॉल्व कीजिएगा और जितने स्पीड से सॉल्व कीजिएगा तो मैथ्स में टाइम बच जाएगा आपको, और उस टाइम में आप मैथ्स के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पे अगर न्यू टाइप के भी क्वेश्चंस पूछे हैं तो उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ये जो 20 क्वेश्चंस थे ये पूरा पूरी जो है प्रीवियस ईयर पैटर्न पे क्वेश्चन था, पूरा पूरी। जैसा कि लोग का कहना था कि टीसीएस अब न्यू वेंडर है तो हो सकता है कि क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ठीक है, पैटर्न बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ था और पूरा जो है वो प्रीवियस ईयर का पैटर्न था। मैं इसी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बोलना चाहता हूं कि जो 2019 का जो रीजनिंग का जो इस बार का क्वेश्चन आएगा इसमें भी वही रहेगा, 20 क्वेश्चंस के आसपास रहेंगे आपको इजी टू मॉडरेट, और जो 5 क्वेश्चंस होगा यही होगा थोड़ा सा एडवांस लेवल का क्वेश्चन जिसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, ठीक है। और ये टोटल जितने भी क्वेश्चंस देख रहे हैं, जिस तरीके से 2016 में रीजनिंग का पेपर आया, 2018 में रीजनिंग का पेपर आया, सेम उसी पैटर्न पे आपका यहाँ पर 2019 में भी क्वेश्चन आने वाला है। ये पांच क्वेश्चन कहाँ होते हैं और आपको कैसे एग्जाम में इसको सॉल्व करना है ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखिए कैसे आप कम टाइम में इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे one question number, two question number, three, four, five, six, क्या होगा? पहला क्वेश्चन इजी होगा, दूसरा क्वेश्चन फिर इजी होगा, तीसरा क्वेश्चन क्या होगा? मॉडरेट हो जाएगा, चौथा क्वेश्चन इजी, पांचवा क्वेश्चन एडवांस, फिर यहाँ इजी, फिर एडवांस, फिर इजी, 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 फिर एडवांस। होगा क्या कि जब कोई स्टूडेंट सॉल्व करेगा, इजी वाला सॉल्व कर दिया दस सेकंड में, सेकंड इजी है दस सेकंड में, थर्ड अब आ गया मॉडरेट, थोड़ा यहाँ पर टाइम लग गया, फिर इजी आया, अब ये आ गया एडवांस। अब एक क्वेश्चन आपको फंसा देगा। अब क्या है कि स्टूडेंट लगा हुआ है इसको सॉल्व करने में, ठीक है, वो ये नहीं सोच रहा है कि हाँ ठीक है थोड़ा सा हमको स्मार्ट स्ट्रेटेजी के साथ चलना है, तो वो ये क्वेश्चन में लग जाएगा। लेकिन आप ये गलती नहीं करेंगे। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप तो ये गलती करना भी मत। बस आपसे देखिए किस क्वेश्चन को स्किप करना है और किस क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है वो मैं आपको बताता हूं। जिस क्वेश्चन में अगर आपको 10 सेकंड से ज्यादा टाइम लग जाए और आपके दिमाग में अप्रोच डेवलप नहीं हो पाए, बस उसी समय आपको उस क्वेश्चन को स्किप करके नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्विच कर जाना है। तो ये 10 सेकंड के अंदर में नहीं बने तुरंत स्किप कीजिए, फिर इजी, फिर एडवांस, नहीं बने इजी, इसको स्किप कीजिए, इजी इजी इजी। ऐसे करेंगे तो जो 20 क्वेश्चन जो होंगे जो कि आपके इजी होंगे और थोड़ा सा मॉडरेट हो जाएगा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप ऐसे करके 7 से 8 मिनट के अंदर में सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि आपने एक एक सेकंड को बचाया है। अगर किसी क्वेश्चन में एक क्वेश्चन को बनाने में अगर आप एक सेकंड बचाए हैं तो सोचिए 100 क्वेश्चन है, यानी 100 सेकंड आप बचा लिए, तो ऐसे टाइम बचता है, ठीक है। ये होती है स्मार्ट स्ट्रेटेजी एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग आपका रहने वाला है पूरा पूरी प्रीवियस ईयर का। अगर आप पिछले 5 साल का रीजनिंग का अगर 20 सेट, 30 सेट, 40 सेट्स बना लिए हैं तो आप जो है डेफिनेटली 2019 में भी बहुत ही इजीली सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे आप, पूरा क्वेश्चन को। और देखिए जो ये एडवांस क्वेश्चन है इसको भी बनाना है, लेकिन कब बनाना है? जब आप पूरा एक बार इजी क्वेश्चंस को बना लिए हैं, बाद में टाइम बचा तो इसमें से अगर आप 2 से 3 क्वेश्चन भी बना लेंगे फिर भी आप 23 क्वेश्चंस बना लेंगे, तो इसका मतलब कितना हो गया 46 मार्क्स, और ये होगा आपका 100% एक्यूरेसी के साथ होगा, ठीक है। तो आप आराम से इजीली यहां पर सॉल्व कर लेंगे। तो ये आप रीजनिंग की बात हो गई। अब हम लोग बात करते हैं मैथ्स के बारे में, ठीक है, कि मैथ्स का क्या क्वेश्चन था पिछले साल और इस बार क्या रहने की उम्मीद है।
तो देखिए मैथ्स की जहां तक बात रही तो देखिए मैथ्स तो था, उसमें से 25 क्वेश्चंस में से 10 से 12 क्वेश्चन आपके इजी लेवल के थे, ठीक है। उसके बाद जो आपको 7 से 8 क्वेश्चन था वो मॉडरेट बोल सकते हैं, लेंदी बोल सकते हैं, कैलकुलेटिव बोल सकते हैं। और जो 5 से 7 क्वेश्चन के आसपास था, ये क्वेश्चन थोड़ा सा एडवांस लेवल का क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये जो 10 से 12 क्वेश्चंस जो इजी लेवल के थे, अगर आपने, अगर आपको मैथ्स थोड़ा भी आता है, क्योंकि आप एसएससी का तैयारी कर रहे हैं तो मैथ्स तो आपको आता ही होगा, तो इस क्वेश्चन को आप बहुत ही इजीली सॉल्व कर लेंगे। और उम्मीद यही है कि 2019 में भी जो क्वेश्चन आएंगे 10 से 12 मैथ्स के, क्योंकि देखिए पूरा क्वेश्चन तो इजी नहीं होगा, तो 10 से 12 क्वेश्चन ये भी जो है वो आपको प्रीवियस ईयर पैटर्न पे क्वेश्चन होंगे और इजी होंगे। पूरे 25 क्वेश्चंस में से 10 से 12 क्वेश्चन इजी वाला बना लेंगे तुरंत, जो कि हमको लगता है कि पाँच से सात मिनट के अंदर में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा पूरा, ठीक है, बहुत ईजी होगा। ये जो 7 से 8 क्वेश्चन आया था मॉडरेट और लेंदी, ये क्या था, ये इस टाइप का क्वेश्चन था। क्वेश्चन के लैंग्वेज मॉडरेट नहीं थे, जो उसका सॉल्यूशन था वो मॉडरेट था, वो लेंदी था। जैसे कि मैं आपको बोलूं कि 26 प्लस 24 कितना होता था, आप तुरंत बोल देंगे 50। लेकिन अगर आपको बोल दे कि 2.334 प्लस 59.77 और प्लस 67.54, तो अब आप इसको माइंड में कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे तुरंत। जैसे कि 26, 24, 50 जितना सेकंड का टाइम लगा उतना यहाँ पर नहीं लगेगा। तो यही जो प्रोसेस था ना, ये लेंदी था, यानी जो कैलकुलेटिव क्वेश्चंस आए थे, तो जिन स्टूडेंट का कैलकुलेशन बहुत, उस पर बहुत अच्छा पकड़ था उसका, वो लोग बहुत ईजी में जल्दी में सॉल्व कर लिए थे बहुत सारे स्टूडेंट से पहले। तो ये क्वेश्चंस में डिफरेंस था जो यहाँ पर क्वेश्चन था। तो इसीलिए हालांकि सॉल्व हो कट कुट के आंसर जो है वो बहुत छोटा में ही आता है, लेकिन जो उसका जब आप प्रोसेस से गुजरते हैं तो वो थोड़ा सा कैलकुलेटिव था। तो जब आपको ऐसा लगे कि हाँ अब ये सब टाइप का क्वेश्चन आ जाए, ऐसा ऐसा कैलकुलेशन आ जाए, तो उसको स्किप नहीं करना है, उसको बनाना है, वो बन जाएगा, बस थोड़ा सा स्पीड पे ध्यान देना है। तो अभी जो टाइम आपके पास है उस टाइम में आपको स्पीड पे फोकस करना है। तो ये सब क्वेश्चंस थे, और ये भी जो है पूरा पूरी जो है प्रीवियस ईयर पैटर्न पे ही क्वेश्चन थे। ये जो 5 से 7 क्वेश्चन थे थोड़ा सा एडवांस लेवल के क्वेश्चन, जैसे कि वो भी आपको अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, इस तीनों से थोड़ा सा क्वेश्चंस आ गए थे थोड़ा सा अच्छे लेवल के। जैसे कि प्री का उम-, प्री में किस टाइप का क्वेश्चंस का उम्मीद होता है कि जो जल्दी सॉल्व हो जाए, लेकिन ये पहले था कि जैसे वैल्यू पुटिंग मेथड पे, जैसे कि x plus one by x बराबर अगर 2 है तो आप तुरंत x की जगह पे 1 पुट किए, x की जगह 1 पुट किए और यहाँ पर आप उसको सॉल्व कर लिए, तो वैल्यू पुटिंग इसी को बोलते हैं। लेकिन जो क्वेश्चन आए थे 2018 में, कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चन थे जो कि वैल्यू पुटिंग से नहीं बनता, जिसको पूरा मेथड पता है, पूरा स्टेप पता है, वही उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे थे।
ठीक है, जिनको कॉन्सेप्ट पता था। तो क्या हुआ कि जी ये क्वेश्चंस यानी कि 15 से 18 क्वेश्चंस तो बच्चे लोग सॉल्व कर पा रहे थे, लेकिन जिनको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नहीं पता था वो थोड़ा सा गड़बड़ा गया था उनका मैथ्स का पेपर पिछले साल का। तो उम्मीद यही है कि इस बार भी जो कैलकुलेटिव थोड़ा रहेंगे आपको कैलकुलेटिव क्वेश्चंस, तो ये रहेंगे आपको 7 से 8 क्वेश्चन, लेकिन आप इसको भी कर लेंगे। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नहीं पता है ट्रिग्नोमेट्री का, स्पेशली ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा, ज्योमेट्री का, तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में नहीं बने। लेकिन फिर भी अगर आपको टाइम ज़्यादा लग रहा है, एक मिनट से ज़्यादा लग गया, उस क्वेश्चन को प्लीज़ आप तुरंत स्किप कर दीजिएगा। तो ये इस बार भी उम्मीद है कि इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके 2019 में भी रहने की उम्मीद है। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग इंग्लिश के बारे में कि इंग्लिश का कैसा क्वेश्चन था। देखिए इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश 25 क्वेश्चंस में से 20 क्वेश्चंस रिपीटेड क्वेश्चन थे बहुत सारे शिफ्ट में, जैसे कि one word, idioms, one word पूरा रिपीटेड प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, ईडियम्स रिपीटेड थे, साइनो रिपीटेड थे, एंटो रिपीटेड थे, मिस स्पेल्ड रिपीटेड थे। यानी कि ये क्वेश्चन मोटा मोटी तीन तीन दो दो एक, ठीक है, 10 से 11 क्वेश्चन जो थे ये तो यहीं पे हो गए आपके, जो कि रिपीटेड मोड में थे। उम्मीद भी यही है कि इस बार भी जो वोकैब का सेक्शन होगा वो रिपीटेड ही होगा। मैंने आपको हर एक वीडियो में बोला है कि प्रीवियस ईयर का जो चैप्टर वाइज आता है उस चैप्टर वाइज का एंटो, साइनो, वन वर्ड जो है, ईडियम्स, मिस स्पेल्ड, ये सब प्रीवियस ईयर से कर लीजिए, काम हो जाएगा। बहुत सारे लोगों ने मुझे सेंटर पे भी बोला था, आप अगर मेरा वीडियो देखते होंगे रेगुलर तो आपने देखा होगा सेंटर पे जब बच्चे एग्जाम दे रहे थे, मैं उनसे इंटरव्यू ले रहा था, पूछ रहा था क्वेश्चन कैसे आए थे, तो उन्होंने बताया था कि सर जो लोग आपके नोट से पढ़े हुए हैं वो लोग तो इंग्लिश में पूरा अच्छा कर जाएंगे। क्यों कहा था? क्योंकि मैंने भी प्रीवियस ईयर को ही टारगेट किया था और बहुत सारा चीज़ उसमें ऐड किया था। तो ये चीज़ जो है आप अभी प्रीवियस ईयर को पूरा अच्छे तरीके से रिवाइज कर लीजिएगा आप, ठीक है। क्वेश्चन यहीं से रहेंगे, रिपीटेड ही क्वेश्चन रहेंगे। बहुत सारे को लोग को लगता है कि रिपीटेड क्वेश्चंस नहीं आए, क्योंकि वो अब होता क्या है कि जैसे देखिए कोई क्वेश्चन हो गया, उसका ऑप्शन हो गया A B C D, previous year का क्वेश्चन है और इसके चार ऑप्शन है। तो प्रीवियस ईयर के कहने का मतलब क्या होता है, जब आप पढ़ते हैं तो ये तो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर, जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है उसको ही आप पढ़े हैं, लेकिन जो ऑप्शन दिया रहता है ना, अगर आप उसको भी अगर आप उसके वर्ड को मीनिंग को समझ लिए हैं तब आपसे एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ये यहाँ से इस तरीके से रिवाइज लोग करते हैं, लेकिन हालांकि अभी तो टाइम नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन वहाँ पे बन जाएंगे इतना ही में। उसके बाद जो ग्रामर के पोर्शन थे, जैसे कि कॉमन एरर, Sentence improvement, active passive, narration, ये सारे जो क्वेश्चंस थे, इसमें जो ग्रामर के रूल्स थे, अगर आपने चैप्टर वाइज का जो 700-800 कॉमन एरर का जो ग्रामर का रूल्स पीछे दिया हुआ होगा, अगर उस पूरे रूल्स को आप पढ़ गए होंगे या आप किसी भी बुक से पढ़ते हैं, प्लिन टू पैरामाउंट या कोई भी बुक से, अगर आपने 200 से 300 रूल्स अगर पढ़े हुए हैं सब चीज़ का, तो एक क्वेश्चन आपसे नहीं छूटता। ठीक है, क्वेश्चन देखने में थोड़ा सा डिफर था, लेकिन जो है जो उसमें रूल्स लगे हुए थे वो पूरा पूरी प्रीवियस ईयर का था। ठीक है, तो ये भी पूरा उम्मीद है कि इस बार भी जो ग्रामर के जो क्वेश्चन आएंगे 19 में, ये भी पूरा प्रीवियस ईयर से ही रहेंगे। ये बात आप नोट कर लीजिए मेरे से, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश में बहुत सारे स्टूडेंट 50 आउट ऑफ 50 भी लाए हैं। ठीक है, उसके बाद जो पैसेज था, फिल इन द ब्लैंक्स था, रीअरेंजमेंट था सेंटेंस का, पी क्यू आर एस जो आप बोलते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स था, ये सभी भी जो है ये आपके ऊपर है कि अगर आपके किसी शिफ्ट में अगर हार्ड पूछ दिया, जैसे कि क्लोज टेस्ट हो गया, किसी किसी शिफ्ट में क्लोज टेस्ट आ गए थे, तो अब क्लोज टेस्ट हो गया तो बहुत लोगों को क्लोज टेस्ट में प्रॉब्लम होता है, किसी लोगों को पैसेज में प्रॉब्लम होता है, तो ये, ये आपके ऊपर है। हालांकि ये सभी चीज़ जो है ये पूरा पूरी प्रीवियस ईयर के रिपीट में ही क्वेश्चन था और ये 19 में भी उम्मीद की जा सकती है कि सेम टू सेम यही क्वेश्चन आएगा। तो इस वक्त जो 20 दिन बचा हुआ है उस 20 दिन में सिर्फ और सिर्फ आपका फोकस यही होना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं जीके की। जीके की अगर बात करें तो देखिए जीके में 5 से 7 क्वेश्चन एकदम इरेलीवेंट क्वेश्चन थे, एकदम इरेलीवेंट। मतलब मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कोई स्टूडेंट उस टॉपिक को, उस चीज़ को पढ़ा भी होगा। अगर उनके सामने वो चीज़ आया भी होगा तो उसको स्किप कर दिए होंगे। अब पाकिस्तान में कौन सा रिवर है, उसमें कौन आदमी आता है, श्रीलंका में कौन सा लेक है, उस लेक का नाम क्या है, चाइना में क्या है, ये सब क्वेश्चन आए हुए थे। अब ये तो यूपीएससी का बच्चा भी नहीं बता पाएगा। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस को छोड़ ही दीजिएगा, इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस आ गए थे अच्छा खासा, 4 से 5 क्वेश्चन। अब जिन बच्चों ने करंट अफेयर्स पढ़ा था वो बच्चा अच्छा स्कोर किए थे, तो आपको करंट अफेयर्स में उम्मीद यही है कि इस बार भी जो जीके का क्वेश्चन में जो है 5 क्वेश्चंस आपको इरेलीवेंट देखने को मिल जाएंगे, उसके लिए टेंशन लेना भी नहीं है। करंट अफेयर्स भी इस बार रहने की उम्मीद है 5 क्वेश्चंस के आसपास। तो आप कैसे कीजिएगा, फैब का करंट अफेयर्स पढ़िएगा, उसके बाद जैन का करंट अफेयर्स, उसके बाद दिसंबर का करंट अफेयर्स, उसके बाद नवंबर का करंट अफेयर्स, और अगर टाइम मिला तो अक्टूबर का करंट अफेयर्स। मोटा मोटी इसी सीक्वेंस में पढ़िएगा, ऐसा नहीं कि नवंबर पढ़े फिर दिसंबर पढ़े फिर जनवरी पढ़े फिर फरवरी पढ़े, ऐसा नहीं। 15 फरवरी तक का जो है करंट अफेयर्स पढ़ना है, यहाँ से स्टार्ट करना है। ठीक है, 15 फरवरी से। तो पहले आप अभी जनवरी पढ़ लीजिए, ये पढ़ लीजिए। और मैंने तो ऑलरेडी अपने चैनल पे 650 करंट अफेयर्स का पीडीएफ दिया हुआ है, अगर आपने उस पीडीएफ को नहीं डाउनलोड किया है तो वीडियो देखिए, ठीक है, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और मैं अराउंड 20 से 25 फरवरी के बीच में रिमेनिंग 500 पीडी, अ, करंट अफेयर्स मैं आपके साथ शेयर कर लूँगा, एक क्वेश्चन इस छूटेंगे नहीं आपको वहाँ से। तो ये चीज़ हो गया।
उसके बाद जो है साइंस सेक्शन से ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, साइंस सेक्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आया था, खास करके ह्यूमन बॉडी से, बायोलॉजी से क्वेश्चन अच्छे खासे आए थे, फिजिक्स से भी क्वेश्चन थे, केमिस्ट्री से भी क्वेश्चन थे। और ये सब है कि अगर आप लूसेंट पढ़े हुए हैं, थोड़ा सा आपको एक बार, अब देखिए क्वेश्चन हूबहू लूसेंट से नहीं आता है, लेकिन होता क्या है कि जैसे कि अगर आपको मैं बोलूँ कि अगर आप किसी रोड से जा रहे हैं, ठीक है, आपको जाना आपके डेस्टिनेशन के पे है, वेन्यू पे ही जाना है, लेकिन फिर भी आप इधर उधर नज़र उधर घुमाते चलते हैं ना, एक, एक आइडिया मिल जाता है ना कि हाँ ये यहाँ था, ये यहाँ था, ये वहाँ था, समझ रहे हैं बात को। तो जब आप लूसेंट को पढ़ते हैं ना तो उससे एक आइडिया मिल जाता है आपको कि हाँ क्वेश्चन जो अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप टिक मार सकते हैं, ये होती है। एग्जैक्टली वो नहीं होता है लेकिन उस ट्रैक पे क्वेश्चन होता है। तो बायोलॉजी हो गया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, तो ये सब आप लूसेंट से कर लीजिएगा। उम्मीद है कि यहाँ पर साइंस सेक्शन का बोल वाला होगा। अब पहले की तरह क्वेश्चन नहीं कि हिस्ट्री से पाँच क्वेश्चन आ रहा है, ज्योग्राफी से पाँच क्वेश्चन आ रहा है, ऐसा अब नहीं रहा। अब है ज़्यादा पूछा जाता है आपसे करंट अफेयर से, साइंस सेक्शन से, ठीक है। उसके बाद मिसलेनियस से भी तीन चार क्वेश्चंस आए थे, मिसलेनियस से, जैसे कि नेशनल हो गया, national park, wild life sanctuary, ठीक है, मॉन्यूमेंट्स हो गया, ठीक है, इन सब टाइप के भी क्वेश्चंस आए थे। तो मिसलेनियस को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मिसलेनियस इधर भी उम्मीद है, उन्नीस में भी उम्मीद है कि मिसलेनियस से क्वेश्चंस आपके आएंगे और अच्छे खासे आएंगे, ठीक है। इतना कुछ कर लीजिए, यानी कि मोटा मोटी ये पांच, इसे पच्चीस क्वेश्चंस में से पांच क्वेश्चन तो इरिलेवेंट होंगे, इसके लिए सोचना भी नहीं है। जो बीस क्वेश्चन बचा, इसी बीस क्वेश्चंस में आपको पढ़ना है उन्नीस के लिए, जैसे कि मिसलेनियस सेक्शन को कवर करना है, करंट अफेयर्स को कवर करना है, साइंस सेक्शन को कवर करना है, इन तीनों को बहुत अच्छे तरीके से कवर करना है। बाकी जो बचा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, इससे क्वेश्चन भी रहेंगे आपके सात से आठ क्वेश्चन। तो यहाँ से ज़्यादा रेंज है, ठीक है, यहाँ से ज़्यादा रेंज है और यहाँ से इतने चैप्टर्स में इतने क्वेश्चंस आएंगे उन्नीस वाले के लिए। तो पहले मिसलेनियस, करंट अफेयर्स, फिर साइंस सेक्शन, फिर टाइम बचा तो पहले ज्योग्राफी करना है, हिस्ट्री को बाद में करना है, फिर पॉलिटी करना है, फिर इकोनॉमिक्स करना है, तब हिस्ट्री करना है। इस सीक्वेंस में आपको पढ़ना है अगर अभी तक आप जीके नहीं किए हैं तो। तो मोटा मोटी मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि 2018 में किस लेवल का क्वेश्चन था। और अगर मैं पूरे अच्छे तरीके से एनालिसिस करने के बाद अगर आपको समझाऊं कि 2019 में क्वेश्चन जो है, जो 100 क्वेश्चंस होंगे उसमें से मैं लिख कर दे सकता हूं कि 100 क्वेश्चंस में से जो बच्चा प्रीवियस ईयर पे अच्छा खासा कमांड है, 2018 का पूरा सेट बना गया है, जब भी उसमें पूछा गया पैटर्न का क्वेश्चन है और मॉक टेस्ट अच्छे से दे रहा है, तो वो बहुत अच्छा स्कोर करेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं कि 100 में से 70 क्वेश्चन जो है ये आपको एकदम प्रीवियस ईयर पैटर्न पे क्वेश्चन होगा, एकदम प्रीवियस ईयर पैटर्न पे क्वेश्चन होगा, 70 क्वेश्चन। तो ये अगर क्वेश्चन अगर आप सिर्फ इसी पे डिपेंड कर रहे हैं तो फिर सिलेक्शन में दिक्कत हो जाएगा। कहने का मतलब है कि कम से कम पचास हजार बच्चा ऐसा होगा जो कि इस क्वेश्चन इस पे निर्भर होगा, ठीक है। क्योंकि देखिए फॉर्म कितना भी बच्चा भरे, फाइट आपका बीस तीस हजार बच्चा में ही होता है। तो इससे इस ये करके आप एक एवरेज में ही स्कोर लाएंगे। लेकिन अगर आप थोड़ा सा और मेहनत करते हैं तो 20 क्वेश्चन जो है उसको भी आप कर जाएंगे, ठीक है। और अगर इस 20 क्वेश्चन को अगर आप कर गए, ठीक है, तो आप बहुत सारे बच्चों से आगे चले जाइएगा। और जो रिमेनिंग 10 क्वेश्चन बचा 100 क्वेश्चन के लिए, और इसमें से अगर 2-3 क्वेश्चन भी अगर आप और सॉल्व कर लिए, ये होगा बोनस, ये आपको रैंक दिलाएगा, ठीक।